हेलो दोस्तों, RK mix entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको 21 अप्रैल को मनाए जाने वाले world creativity and innovation day, जो कि हर साल मनाया जाता है 21 अप्रैल को, उसके बारे में ये जानकारी दूंगा कि यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, यह कब से स्टार्ट हुआ, या इससे रिलेटेड सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। और दोस्तों, इसको हिंदी में विश्व रचनात्मकता और नवाचार दिवस भी बोलते हैं। तो इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दब, दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो चलिए दोस्तों, मैं इसके बारे में सारी जानकारी देता हूं। दोस्तों, हर साल 21 अप्रैल को संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से रचनात्मकता एवं नवाचार को समर्पित किया गया है। इस दिवस का उद्देश्य विश्व भर में रचनात्मकता की संस्कृति को बनाए रखना है। विश्व समुदाय का मानना है कि रचनात्मकता ही विश्व की सबसे अनमोल निधि है, जिसके सहारे हम अपनी सतत विकास की रफ्तार को बनाए रख सकते हैं। हिंसा और वैमनस्य के दौर में रचनात्मकता ही है जो विश्व को आगे बढ़ने की प्रेरणा दे सकती है। इस रचनात्मकता की शुरुआत घर से ही होती है और होनी भी चाहिए। मिट्टी, रंग, कपड़ा, कागज, पेड़, वह कुछ भी जिसे आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, रचनात्मकता के सांचे में ढल कर और सुंदर हो जाता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चों में यह रचनात्मकता बनी रहे। इसके लिए आप इन टिप्स को फॉलो कर सकते हैं जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि रचनात्मकता ज़रूरी क्यों है। किसी भी बच्चे के सतत विकास के लिए रचनात्मकता का होना बहुत ज़रूरी है। इसे इस तरह भी कहा जा सकता है कि बच्चे की रचनात्मकता ही उसके विकास का संकेत देती है। शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ बच्चे ही इसमें बेहतर योगदान कर सकते हैं। पर कई बार पेरेंट्स और टीचर की गलती की वजह से बच्चों की यह रचनात्मकता बाधित हो जाती है। बच्चे के रचनात्मक विकास के लिए ज़रूरी है कि वह अपने मन का काम करते समय उसे टोका ना जाए और ना ही गाइड किया जाए। टोका टाकी और ज़्यादा सुझाव उसकी कल्पना शक्ति को प्रभावित करते हैं। अब मैं बताता हूँ कि बच्चों को जो वो कर रहे हैं उनको खुद तय करने दें। आपकी भूमिका बच्चे को सिर्फ सामान देकर देने तक की होनी चाहिए। अगर उसे ड्राइंग करने में मज़ा आता है तो pencil, rubber, drawing book, sketch pen, pencil, colour आदि उसे खरीद कर दे। लिखने में रुचि है तो अच्छी किताबें ला कर दे। वह जो करना चाहता है उसे करने दे। जब हम बच्चों को बहुत ज़्यादा गाइड करने लगते हैं तो अनजाने में ही सही हम उसकी रचनात्मकता का रास्ता रोक देते हैं। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ कि दीवारें हैं रचनात्मकता का कैनवस।
कुछ बच्चे कागज़ पर लिखने या ड्राइंग करने के बजाय दीवार पर लिखते या ड्राइंग करते हैं। अगर आपका बच्चा भी दीवार पर अपनी रचनात्मकता उकेरने में आनंद महसूस करता है तो दीवार खराब होने या दोबारा पेंट कराने पर होने वाले खर्चे की वजह से उसे रोके नहीं। बच्चे की रचनात्मकता के लिए ये दीवारें कैनवस का काम करती हैं, उसे उसमें अपने मन के रंग भरने दें। दोस्तों, ये अक्सर होता है, हमारे घर में भी होता है, बच्चे दीवारें ख़राब कर देते हैं, तो आप लोग भी इस बात का ध्यान रखें। दोस्तों, जब हम अपनी तरफ से बच्चे को कोई टॉपिक या आइडिया देते हैं तो हम उसे सीमाओं में बांध देते हैं। इस तरह उसकी सोच का दायरा सिकुड़ जाएगा। अगर बच्चा खुद आपसे मदद मांगे तो सीधे तौर पर मदद करने के बजाय उससे बात करें। जैसे अगर बच्चा पूछे कि गुलाब के फूल में कौन सा रंग भरे, तो उसे सीधे गाइड करने के बजाय घर या स्कूल के गार्डन में लगे फूलों के बारे में उससे बात करें। बातों ही बातों में उसे बताएं कि किस फूल में लाल, किस फूल में गुलाबी, किस में पीला रंग भरते हैं। कुछ ही देर में उसके दिमाग में खुद आइडिया आ जाएगा कि वह बातचीत बीच में छोड़कर अपने बनाए फूल में रंग भरने लग जाएगा। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ कि कमेंट या सुझाव दोनों गड़बड़ हैं। बच्चे की बनाई चीज़ों पर कमेंट ना करें, ना ही उसे सुझाव दें। आमतौर पर लोग बच्चों को यह बताने में गर्व महसूस करते हैं कि अगर तुम यह रंग थोड़ा गहरा कर देते या गुड़िया के बाल काले कर देते तो तुम्हारी ड्राइंग और सुंदर हो जाती। इस तरह के सुझाव से बच्चे को लगता है कि उसकी बनाई ड्राइंग ठीक नहीं है। वह दोबारा अपनी कल्पना शक्ति इस्तेमाल नहीं करता, उसका उत्साह कमज़ोर पड़ जाता है। इसकी बजाय पॉजिटिव कमेंट करें, जैसे तुमने अच्छा बनाया है, तुम अच्छे आर्टिस्ट हो आदि। इससे बच्चे का हौसला बढ़ेगा। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ जो सबसे मेन होता है कि हमें उन्हें बीच-बीच में शाबाशी देना चाहिए। ये एक टॉनिक की तरह काम करेगी। शाबाशी बच्चों को ही नहीं बल्कि बड़ों के लिए भी टॉनिक का काम करती है, इसलिए बच्चों का यह टॉनिक देते रहें। बच्चे ने भी जो बनाया है उसे संभाल कर रखें। उसकी बनाई ड्राइंग्स को फ्रेम कराकर घर में लगाएं। बच्चे को खुद पर भरोसा बढ़ेगा। अगली बार वह ज़्यादा उत्साह से जुटेगा। वैसे भी बच्चे ने क्या और कैसे बनाया है इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसे बनाने में बच्चे को कितना मज़ा आया है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि 21 अप्रैल को मनाया जाने वाला world creativity and innovation day, जिसे हिंदी में विश्व रचनात्मकता और नवाचार दिवस बोला जाता है, इसके बारे में आप अच्छे से समझ गए होंगे एक एक इन्फॉर्मेशन कि हमें अपने बच्चों के साथ क्या करना चाहिए ताकि वह भी क्रिएटिव और इनोवेशन वाले बन सकें। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपका इससे कोई भी रिलेटेड डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं आपके डाउट का क्लियर ज़रूर करूंगा। और मुझे अगली वीडियो किस टॉपिक पे बनानी चाहिए ये भी ज़रूर बताएं।
और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।